मित्रो नमस्कार आज एक ऐसे विशेपर एक कविता है जो हम सबसे कई न कई जुड़ी है अक्सर हम भावावेस में कई बार हम या हमारे कोई परचित अपने पिता से सवाल पूछ बैठते हैं आपने क्या किया है हमारे लिए होता है कई लोग पूछ बैठते हैं हो सकता है आपने न पूछाओ ऐसा ही एक प्रस्न मेरे सामने मेरे मित्र ने अपने पिता से पूछा उसके बाद बहुत देड़ तक उसका ये सवाल मेरे दिमाग में घोमता रहा मैं उसके घर से निकला और अपने घर तक आते आते रास्ते में कई विचार मेरे मन में आए कि क्या ये सवाल हो सकता है पिता से क्या कोई ऐसा पूछने का साहस रखता है लोग पूछते हैं फिर कुछ भाव मेरे मन में आए उनको काब्य की रूप में प्रस्तुत करने संजुने पिरोने का काम मैंने किया उसी को आपके सामने प्रस्तुत करता हूँ कविता का सीष्षक है पिता ने क्या किया प्रस्तुत है क्या किया है पिताने तुम्हारे लिए तुमने साहस कहां से बटोरा प्रश्णिय पूछने का क्या किया है पिताने तुम्हारे लिए तुमने साहस कहां से बटोरा प्रश्णिय पूछने का बचपन की छोड़ो तब कि तुम्हें सूध न होगी बचपन की छोड़ो तब कि तुम्हें सूध न होगी जवानी तो याद है न तो फिरियात करो पिता दपतर जाते थे साइकल से तुम्हें दिलाई थी नई मोपेड जाने के लिए कॉलेज पिता दफतर जाते थे साइकल से तुम्हें दिलाई थी नई मोपेट जाने के लिए कॉलेज उची पढ़ाई कराने तुम्हें बैंक के काटे चक्कर तमाँ लाखों का लॉनलिया उधार तुम्हारे कंधे पर होना था बोज उस उधार का तुम्हारे कंधों पर होना था बोज उस उधार का लेकिन कमर जुकी है पिता की याद करो पिता ने पहनी तुम्हारी उतरी कमीज लेकिन तुम्हें दिलाई ब्रांडेट जीन्स याद करो पिता ने पहनी तुम्हारी उतरी कमीज लेकिन तुम्हें दिलाई ब्रांडिट जीन्स पेट काट कर कुछ रुपए जोड़े पेट काट कर जोड़े कुछ रुपए तुम्हारा जन्म दिन होटल में मनाने को नहीं आने दी तुम तक मुसीबत की चिंगारी एक भी कभी खुद के सुपन खो दिये सब तुम्हारे लिए चांस सितारे लाने में पिता ही उस मौके पर साथ तुम्हारे थे पिता ही उस मौके पर साथ तुमारे थे जब पहली बार हार से कदम तुमारे लडखड़ाए थे सोचो पिता ने हटा लिया होता आसरा तो क्या खड़े होते तुम जिस जगे खड़े हो आज पिता होकर क्या पाया तुमारा रूखा वे बहार बे अदब सवाल पिता होकर ही समझोगे साथ तुम फिर साहस न जुटा पाओगे प्रश्न यह पूछने का क्या किया पिता ने तुमारे लिए आओ प्यारे प्रश्न यह बनाने की कोसिस करें हमने क्या किया पिता के लिए क्या करेंगे पिता के लिए क्या उरिण हो सकेंगे पित्र रिण से मित्रो मुझे उमीद है भरोसा है कि मेरे भाव आपके मन तक पहुँचे होंगे जीवन में पिता की उपस्थती उनका होना बहुत मायने रखता है अपने पिता का सम्मान कीजिए फिर एक नई कविता के साथ किसी रोज आपसे मिलेंगे तक तक के लिए आपसे विदा चाते हैं नमस्कार जैहिंद